इन दौर में कोरोना वाइरस का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है। कोरोना वाइरस की चपेट में आने से आज एक और डॉक्टर की मौत हो गई। डॉक्टर ओम्प्रिकाश चोहान यहां के अर्विंदो अस्पताल में भरती थे। जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। डॉक्टर ओम्प्रिकाश चोहान इन दौर में एक निजी अस्पताल चलाते थे। माना जा रहा है कि किसी मरीज के इलाज के दौरान ही उनको कोरोना संक्रमड हुआ था। पूर्व जिला आयूश अधिकारी रहे हैं धार में पोस्टिट थे और अभी वर्तमान में इंदौर में प्रेक्टिस करते थे। और दो दिन पूर ही इनको अरविंदो में बढ़ती किया गए थे साथ दिन कि किसी मीजी एस्पिताल में बढ़ती थे। नाम नहीं बता हुआ है निवास थे प्रम्देव कालोनी में निवास करते थे। इनकी सर पॉजिटिव रिपोर्ट कब आया थी और कोई कॉंटेट यह प्रेवल हसी? तुकि दो दिन पहले इनकी पॉजिटिव रिपोर्ट आय थी और किसी तरह की इनकी कॉंटेट हिस्टी नहीं है सर कोई मरीज के संपर्ख में आने का अंदेशा हो या? निश्ट से प्रतीत होता है कि इनोंने जो मरीज देखे हैं उन में से किसी के संपर्ख में आये होंगी जिससे इनको यह शक्रपाल होगा सेशतर तीन जो है इन में से एक सत्यदेव नगर के निवासी पुरुषय के वावन वर्षी है जिनका निधन आठ तारिक हुआ था जिनका रिपोर्ट आठ सारी कोई दी माप्ती देगा और दूसरे जो है वो 65 वर्षी पुरुषय जो पिंजराव आखल में रह से थे और इनकी रिपोर्ट आज ही आई है इससे पहले गुरुवार को भी डॉक्टर शत्रुघन पंजवानी की कोरोना वाइरस की चपेट में आने से मौथ हो गई थी एमपी में जितने भी कोरोना संक्रमन के मामले आए हैं उनमें आदे से ज्यादा मामले सिर्फ इन दौर में ही आए है कोरोना संक्रमन के मद्दे नजर इन दौर को पूरी तरह से सील कर दिया गया है स्वास्ते विवाग के अधिकारी और कर्मचारी कोरोना से लड़ने के लिए पूर जोर कोशिश कर रहे हैं इन दोर से धर्मेंद्र कुमार शर्मा की रिपोर्ट